इस कोर्स विच आपाँ पड़े ही असान त्रीके नल सिखांगे के अक्टिव वाइसनू पैसी वाइस देविच के में बदलना है जिने के तौनू पता है तैंस तिन तरां देहन प्रेजेंट पास्ट अते फूचर अग्यों इनना दियां चार चार किस्मा हुं दिया हन continuous, perfect, perfect continuous ते in definite इस कोर्स ते विच आपाँ सिखांगे के जो active तो असी passive बनाँ देहां या सारे जो असी रौइति तोर तो के अने बारा टेंस केंदें देहां एन्ना सारे आंपाँ लीच नहीं बनदे इना दे विच ओं सिरफ आठ देही active voice तो पैसी बन देहन ओ चार तेंस चिनना दे, active voice तो passive voice नहीं बन्दे, ओ हन future continuous tense, और ते तिन्नो perfect continuous tense, जे में के present perfect continuous tense, past perfect continuous tense, ते future perfect continuous tense, वेसे ता अपा tense by tense, बडी detail दे वेच, active voice, passive voice, दियां examples करकरके ए सारा कुछ आपा सिखांगे, बट एठे में शुरुआद दे वेच, सोनू थोड़े स्टूडें से दस देन है, के active voice ते passive voice की है, मालनो आपा केना होवे, ओ हो की खेड़दा है, ए है active, एदा passive voice की बन गया, हो की उस द्वारा खेड़ी जान दी है, हो की उस जो दो सी द्वारा लगा देने है, ता ओ हो passive दे विच कनवर्ट होएंदे, जिमें आपा केना होवे, ओ कपड़े तो रहे हैं, ता एदा passive बन गया, कपड़े उना द्वारा तोते जारे हैं, ओ अखबार पढ़ रही है, अखबार उस द्वारा पढ़या जारे है, ओ हो प्रेस कर रही है, कपड़े उस द्वारा प्रेस किते जारे हैं, ओ मैच नहीं खेड़नगे, मैच उना द्वारा नहीं खेड़या जावेगा, जो जो दो सी द्वारा लगे सेंचेंस पना देने हैं, ता ओ बन जन दे स्टूड़ेंस पैसिव, हुन आपाँ वान बाई वान इक इक चैंस नू पूरी डीचेल दे विच करन जा रहे हैं स्टूडेंस ते बड़े हिट्ट्य आ अनल तुसी ए सारे शारे सारे चैंस ते जो भी आपाँ एक्जेम्पल्स करांगे, तुसी एनू बड़े हिट्ट्य आनल सुनना है, लिखना है ते इस कोर्स ते अद दे व continuous tense tense आपा अल्रेडी कर चुके हां ते हुन आपा करन जा रहे हां इन्ना दे active passive present continuous tense ते जो निशानी हुन दी है ओ है रहा है रही है रहे हन एदे विच helping वाब लग दी है is mr जो के आपा कर चुके हां हुन active passive की हुन दे हन किस sentence नो आपा कमांगे ए active है ते किस sentence नो आपा कमांगे ए है passive है ते passive के में बनाओने हन आओ आपा सिखिए ए sentence तुसी पड़ो की लिखिया है ओ हो बदाम खा रहा है इस sentence ती निशानी है रहा है जिस्तो सा नू पदा चलिया ए tense है present continuous tense हुन एदे विच वर्ब की है खाना एदे विच स्टूदेंस वर्ब की है किरिया केडी है खाना खाने ते English simple जाब वर्ड है असी कैद अन्दे हां इट इट means खाना हुन त्या आनल देखो घिससे sentence ते विच कर्यान करन वाला सब्जेक्ट जिससे sentence विच वब हर्ड करन वाला सब्जेक्ट मतलब कर्यान करन वाला कर्था सब्जेक्ट मजूध होवे ओसे sentence नू आसी active केंद यहां हुन इथे देखो खाना किरिया है तुसी में दुस्तो कौन खा रहा है खान दा कम कौन कर रहा है खान वाला कौन है इस किरिया नू करन वाला कौन है करन वाला किरिया नू करन वाला मतलब करता कौन है कौन खा रहा है लबोई सेंचंस टेविच तो जदो तुसी नू पढ़ों गे ओ बदाम खा रहा है तो हनू कलीर हो जेगा के ए दे विच जो खान वाला है ओ है ओ हो ओ हो की है फिर सब्जेक्ट पंजाबी दे विच इनू आपा कहना देहां करता सो ओ हो जिस्तिक इंग्लिश सानू पता है ही इत्या पर लिख देने है ए है सब्जेक्ट देखो जी ओन तन जिस्तिक इंग्लिश के में बनेंगी आओ आपा देखिये एक्टिव सेंचंस दे इंग्लिश नू बनावन दे लई याद रखने असी सब्जेक्ट तो ही सेंचंस दे शुरुवात करांगे students कितो शुरुवात करांगे अपा subject तो तब पहला पह लिख्या ही subject तो शुरू करने मैं फिर पोच दे active शुरुवात कितो होगी subject तो subject के रहे थे ही उस तो बाद helping verb helping verb he दे नलसी लगा देती is he is बन गया सनुए पतेवी continuous tense ते विच वब दी पहली फॉर्मनल आई एंजी लग दी हूं दी है अच्छा helping verb लिखन तो बाद असी फॉर्स्ट फॉर्मनल लगा देती आई एंजी ता ए बन गया eating he is eating ए हो गया हूं उस्तो बाद असी लिखने एथे बदाम दी इंगलिश की खा रहे हैं बदाम दी इंगलिश अ-ल-m-o-n-d-s एनु बहुत सारे लोग की बोल दान देने almonds नहीं ए है almonds एल इदे विच आपा नहीं बोलांगे एनु almonds नहीं कवांगे एनु आपा कवांगे almonds होने बन गया sentence बोल के दखाओ he is eating almonds मैं फेर एक बार तो दीर वीजन करवा देमा एक्टिव ओ हुंद है जिस विच वब नु करन वाला सब्जेक्ट होवे एथे सब्जेक्ट कीये ही वब कीये खाना तब ए बन गया he is eating almonds students गौर करो होने से sentence वाल बगाम उस तवारा खादे जा रहे हन रहे हन क्लीर है ए प्रेजन काने यह sentence है एदे वेच वब केड़ी है खाना तब एथे खादे जा रहे हन खाना वब है eat वब है इनु नोट कर लो eat की एथे वब है पर एदे वेच जो सब्जेक्ट है ओ दिना द द्वारा शब्द लग्या हुए है हुन तुसी एक गल याद रखो जिस सेंचेंस ते विच जिस वाक ते विच जो सब्जेक्ट है किरिया नू करन वाला करता है ओ द्वारा शब्द ना लिख्या होए ओ दिना द्वारा लग्या होए तो ओ सेंचेंस नूँ असी पैसिव कह जे तो हुंदा ओ बदाम खा रहा है ओ एक्टिव है जे एही सेंचन सेदा लिख्या गया बदाम उस दुवारा खा दे जा रहे हन जो दो सब्जेक्ट दुवारा नल दित्ता गया होए कि आकम किसे दुवारा किता जा रहा है ओनों असी इंग्लिश ते विच कहने हां पैसिव हुन ए है ता पैसिव ए ता पता लगया बट एधी इंग्लिश के में बनेगी सौखा है सोनों तरीका दास दे त्यानल देखियो पैसिव बनाओन दे लई असी सब्जेक्ट तो स्टार्टिंग नहीं कर दे याद रखने जदो एक्टिव बनाओन है तो जिसने जो बंदा को कर रहा है उत्थो असी शुरू करांगे ही तो जदो पैसिव बनाओने ने ओस वक्ट असी अब्जेक्ट तो स्टार्टिंग देवांगे मतलो की खारे है की खारे है की खारे है बोलो बदाम ता बदाम तो स्टार्टिंग देवांगे ए लेख लिए असी आमंड याद रखन एदे में नीचे लिखी विदिने O B J E C T अब्जेक्ट तो असी स्टार्टिंग करें लिखले हाजी आमन्स उस्तो बाद असी करांगी जिये थे helping verb दास्तमाल R क्यों आमन्स जादा ने तो असी R लिखता हुम तुसी गल याद रखो ए जिनने भी continuous tense आप पढ़ांगे एक रूल याद रखो एनना दे passive being लगा के बांदे हन याद रखने एनना दे passive बांदे हन B E I N G being लगा के बांदे हन तो ए लिखो आमन्स आर बीइंग आमन्स आर बीइंग लिख लिया आमन्स आर बीइंग फिर हर पैसिव दे विच चायो जेडे मर्जी tense दे passive है याद रखने आप आलवेज थर्ड फर्म यूज करांगे आमन्स आर बीइंग इट दी थर्ड फर्म आगी एथे इटन आमन्स आर बीइंग इटन कीडे दुवारा by हीदा बांजूगा हैं जेक लिखांगे फिर helping verb continuous tense दे विच आसी बीइंग दा इस्तमाल करांगे याद रखने बीइंग दा उस्तो बाद आसी always third form लिखांगे उस्तो बाद आसी लिखांगे always third form हुन अगले sentence दे आओ बदाम खादे जारे हन इस sentence नो जी आप दे आनल देखी यह ता ए भी present continuous tense है इच खाना verb है खादे जारे हन की खादे जारे हन बदाम तुसे ए देखो इथे खानवाला कौन है इथे किर्या नो करनवाला कौन है इथे verb केडिया eat eat की यह थे verb है इस verb नो करनवाला subject मतलग करता कौन है लब के दखाव मेनो बदाम खादे जारे हन जो तुसे सोचोंगे तुसे कोंगे इदे विच सर कोई subject नी कोई subject नी खानवाला इदे विच इस sentence ते विच मजूद नहीं है जिस sentence ते विच subject मजूद नहोवे ओनू भी असी passive कहने है students तो एथे मैं लिख दन है no subject एथे कोई subject नहीं है एथे करता है ही नहीं तो एभी की है passive है है तो एड इंग्लिश भी उदो ही बनूगी सब तो पहला आपा लिखांगे object ए है almonds A-L-M-O-N D-S, almonds फिर R, A-R-E-R फिर continuous tense ते थर्ड फॉर्म इटन बस एथे ऐसी रोकतांगे हुन याद रखो passive दो तरीके नल हो सकते हन जाता subject होवे ना subject ही नहीं है प्रैक्टिस करांगे आपा हुन जा subject दोवारा शबदनाल लिखा होवे बड़े सौखे तरीके नल मैं तो अनू समझा रहे हैं students फिर देख लो हुन आपा practice करांगे active हो हुन दै जिरे विच subject है ते उनू बनाउन दा ओही तरीक है जिमें आपा नौर्म ली बनाउने होने है पहला subject लिखता फिर helping verb फिर first formal आई एंजी passive उनू कहने है जिरे विच ते subject द्वारा लाके दिता हुए उनू बनाउन ली है सब तो पहला लिखने है object के रिया किस्ते कर रहे हैं है फिर helping verb फिर हर continuous chance चल सी being दा इस्तमाल कर दे है ते फिर third form ता rule है हर passive दे विच आपा third form use करनी ही करनी है ते बन गया सी almonds are being eaten by him ते जे subject ही नहीं है बहुत सारे sentences हुदे ने जोडे without subject हुदे ने जो में आप आकसर कह दे ने आपा अखबार पड़ेया जा रहे है कौन पाड़ेया है? हाई नी, passive है है गड़ी चलाई जा रहे है कौन चला रहे है? हाई नी, passive है आई बदाम खा दे जा रहे है कौन खा रहे है? पता ही नी no subject, ता यह भी passive है यह इंग्लिश भी एदी मनेगी almonds are being eaten आओ करिये students आपा हुदे active passive दी practice देखो sentence किये है ओ कपडे तो रही है हुद तुसी मेनो दसो एदे वेच वर्ब केड़ी है जिदो आपा वर्ब लबांगे ताम बड़ी easily सानो नज़र आ रही है तोना, तोन दी इंग्लिश हुदी है wash, एट आपा लिखे रहा क्लिए wash means तोना wash की है एक वर्ब है wash is a verb हुद देखो, एथे तोन वाला कौन है तोन दा कम तोन दी किरिया कौन कर रहे है जदो लबोंगे sentence पंजाबी ची लबने, ओ कपड़े तो रही है आपा आप ही कह रहे है ओ हो तो रही है ता आ साधा हो गया subject ओ हो, रही है ता मतलम असी शीडी गल कर रहे है ए है साधा subject ता जदो मैं सुनू क्या सी sentence ते विचे subject हो वे वा मनो करन वाला हो वे ता ओ की हुन दे active ता आ की हो गया active ए एक्टिव दे फार्मूले मतावक बनेगा एक्टिव दा फार्मूला की है एक्टिव दे ही फार्मूले की असी subject तो ही शुरू करने शी याद रखने, active दे विचे शुरूआत, subject ही होनी है शी नार्मल उस तो बाद फिर आपा helping verb लिखनी है is शी इस इस तो बाद असी सिद्धी verb लिखनी होनी है याद रखने is m, r तो बाद ing सानू पता ही है शी इस वाशिंग यह में आपा लिख देनी है she is washing की तो रही है ओ लास्ती आएगा object लास्ती आएगी clothes c-l-o-t-h-e-s हाँ जी बोल के दखाओ हून की बन गया है she is washing clothes इदर आओ हून कपडे उस त्वारा तो ते जारे हैं कोई एदा मिँ बोल सकत है यह sentence ते विच तोना वर्ब है पर जो subject है और द्वारा लाके दितना है द्वारा लगाके जे किसे sentence चो subject था है पर ओदे नाल द्वारा शब्द लिख्या है द्वारा जावल्लों के दने आपा द्वारा लिख्या है तो ओए sentence नो आपा कमांगे एह passive है की एह बोलो passive फिर इंग्लिष के में बनेगी passive दे जदो इंग्लिष बनोनी है तो हमेशा असी object तो शुरू करने की तो रहे हो कपड़े तो इथो starting जवांगे clothes C-L-O-T-H-E-S उस तो बाद helping verb एथे आ राजेगा हून उठे शी सी इस करके असी एज़ लिखे असी एथे clothes नाल आ राजेगा continuous chances दे जिनने भी असी passive बनोने ने याद रखो ओ दे विच असी helping verb तो बाद being दा इस्तमाल करने जदो आप आप दसने के कम continuous भी हो रहे है तो ओ passive दे विच असी being दा इस्तमाल करने clothes are being असी being लिख लिए जिये थे फिर मैं की क्या असी being तो बाद always third form हर पैसे विच इस तो बाद third form clothes are being washed w a s h e d बाच असी लिख दांगे उस दुवारा by her जे ही हुंदा ता असी him लिख दांदे she दे लिए इसी की लिख दे था her हुने बोलो sentence की बन गया clothes are being washed by her आ sentence देखो कपड़े तोते जा रहे हन इदे विच तो ना किरिया है पर कौन तो रहे इदे तो हुंदा कम इवब कौन कर रहे है है इनी इदे विच इस करके किया है passive जिस sentence दे विच subject ना हुए मैं ते लिख देना है no subject जिस sentence दे विच subject है ही नी किरयानू करन वाला है ही नी ओ की है passive कपड़े तो ते जा रहे हन इदे पैसिव है तब इदे इंग्लिश असी एक तो शुरू करांगे पहला लिखांगे object object की है clothes आर जी में उपर लिख्या है आर ते उस्तो बाद बींग असी लिखना ही लिखने हार continuous tense दे विच ते थर्ड फर्म भी असी लिखनी लिखनी है washed बस एठे असी रोक दे माँगे आ बन गया साथा sentence clothes are being washed तो जी active है active की हुंदा है जी स्विच सब्जेक्ट होवे passive ओ हो है जी स्विच सब्जेक्ट जाता है ही नहीं जा द्वारा लाके देता हुए active दी शुरुआत हुंदी है करता तो subject तो passive दी शुरुआत हुंदी है object तो बाकी practice कर दे आपा next sentence students मैं कार चला रहा हा रहा हा means present continuous tense दस्वे दे वे चु वर्ब केड़ी है एनिक तर सानू थोड़ी दी नॉलिज चाहिन दी है चलान दी इंगलिश शुंदी है drive ते drive है थे verb आप ऐते लिख लेने चलाना is a verb ते चलान दी इंगलिश है थे आपा की लिखांगे drive a.o 553 d r i ve drive कॉन चला रहे है कार चलान दा कम कॉन कर के चलान दी किर्या कॉन कर कार है ओ साडा सब्जेक्ट है ता सब्डा सब्जेक्ट सा całनू क्लीरली नजर आ रहे हा ओ है आय की है साड़ा सब्जेक्ट ए थे आपा लिख देने subject जिस sentence ते विचे subject होवे किरयानू करन वाला ओ की हुन दै active हुन जे कोई कभी इंग्लिश पनाओ active sentence ती English दा formula ही एवी उनू शरुवात दिमां के असी सडे subject तो ही ता ए शरु होईगा आए तो आए तो बाद subject तो बाद असी helping वाब लिखनी है आए देना लगदा हुन थे एम ते active दे विच जुदो सी helping वाब लिखती नाल दी नाल सी verb लिखनी हुन दी है थे बस की लिखनी हुन दी है थे वर्ब first formula ing लगदी है तो ए बन गया I am driving I am driving ठीक है I am driving की चला रहे है मैं object है a car कहलो या the car कहलो जो एक खास कार दी काल कर रहे है तो असी the car नहीं है असी a car कह देंगे चलो मैं लिख देता I am driving the car होना जो इदर car मेरे द्वारा चलाई जारी है रही है means रही है मीन्स प्रेजन कॉर्णी नियू स्टेंस चलाना भी ये दे विच वर्ब साड़ी कुल है वर्ब केड़ी ये दे विच चलाउना drive में होने दसे है students object की ये की चला रहे है मैं car ये है साड़ी object पर जेड़ा ये दे विच चलाउन वाला करता है वो है तह है पर उदे नाल word लगया है दुआरा पंजाबी शबद लगया है दुआरा जदो subject दुआरा ना लिख्या होवे तो ओ की हुंद है passive मैं बार बार तांद आसे ताके साड़ी revision हुंदी रवे practice हुंदी रवे car मेरे दुआरा चलाई जारी है ये है passive ते passive दी शुरुवात हमेशा असी object तो कर दे है students h object की है car तो असी लिखांगे the car the car उस्तो बाद helping अब लिखांगे is car ना is लगेगा m ता नहीं लगेगा is फिर passive दे विच अज जिने भी continuous tenses दे passive हुंदे ने एना दे passive दे विच असी being दे इस्तमाल करने है the car is being the car is being ते उस्तो बाद always third form ते धिड़ी third form उणदे दिवन D-R-I-V-E-N धिड़ी second form उणदे दोफ D-R-O-V-E ते third form के डि़ी है students driven D-R-I-V-E-N की दे दवारा ओ शी बाच लिखांगे बाद लिखांगे by me e बाद गया sentence बोल के दख़ the car is being driven by मी होने दर आओ कार चलाई जा रही है कौन चला रहा है कार इथे चलाउन वाला सानू नहीं दिख रहा मतलब इथे subject करता वामनू करन वाला नहीं है तो इथे मैं लिख देता no subject इथे subject नहीं है जिस sentence ते विच करता ना होवे ते ओनू भी आपा की कहने है पैसिव तो इन इंग्लिष भी एदद ही बांजेगी पहला पल लिखांगे object the car फिर is being फिर third form driven, the car is being driven चलाई है students अगले sentences दे उपर ते देखो साथा sentence है ओहो कमरा साफ कर रहे हन present continuous tense ओहो means दे जादाने plural देच एचो साफ करना की है वर्ब है एदेच वर्ब की है students साफ करना जिस्ते के ऐसी इंग्लिष लिखांगे clean clean एथे वर्ब है किरिया है हुन मेन वे दिसो clean जो के वर्ब है कौन कर रहे हन यह वर्ब कौन कर रहे हन जो दो पढ़ोंगे sentence तस उनो clearly नजर आ जूगा ओहो कमरा साफ कर रहे हन clean दा कम ओहो कर रहे हन clearly नजर आ रहे है ता ओहो की है एस साड़ा subject है जिस दी के इंग्लिष असी लिखांगे दे मीन्स जादाने ही एक वचन दे बाव वचन ही इस सिंग्लर दे की है प्लूरल ओह कमरा साफ कर रहे हन ता एक्टिव है क्योंकि यह दे विच subject है हुन मैंने दुसो subject है, active है पता लग गया हुन असी इदी इंग्लिष के में बनाई है इंग्लिष दे विच सब तो पहला एक्टिव दे विच असी कितो शुरुआत कर दे है असी शुरुआत कर दे है पहला subject तो, ए बन गया दे, चाहिए दे नीचे लिख लेने आपद दे की है थे subject है students ए तो शुरुआत करनी है, उस तो बाद helping verb, helping verb कियांगी are, साढ़े कोले helping verb कियांगी, are फिर verb is MR तो बाद ing they are cleaning C-L-E-A-N-I-N-G activity विच helping verb तो तुरंत बाद असी verb दा use कर दे की साफ कर रहे हैं ओ साढ़ी object है, जो के बाच लिखांगे ए दिर मैं लिख दान है, they are cleaning the room, they are cleaning the room, थोड़ी space cuts ही मैं इदर लिख देता, they are cleaning the room, ओ कमरा साफ कर रहे हैं तो यह थे the room की हो गया students, the room एक object होगी ए फार्मूल है होन इदर आओ, कमरा उना द्वारा साफ कितना जा रहा है, रहा है present continuous tense साफ करना verb है, पर एदे जो subject है हर वार असी हुन पढ़ रहे हैं ओहो, द्वारा लगा के जित्ता है है ता है पर उद्वारा लगा के जित्ता है इस करके किया है passive, ते passive ने विच असी सब तो पहला किस चीज़ इस्तमाल कर दे हैं object की साफ कर रहे है एक किरिया किते किते जारी है object तो तो एदी English बनाओंदे लिए असी सब तो पहला लिखांगे the room एठो शुरुआद करांगे the room फिर helping up ओता लिखनी लिखनी is room singular is फिर क्योंके पैसिव है continuous tenses दे पैसिव बन दे हम देने being लगांके एठे सी लिखता हूंगे being the room is being फिर असी की करांगे एठे लगांगे third form क्यों क्योंके पैसिव दो रूल है असी हर पैसिव दे विच third form दे है the room is being cleaned room साफ किता जारे है किदे दवारा ओना दवारा by them एठे बन गया साथा sentence बोल के दखाओ the room is being cleaned by them next सेखो camera साफ किता जारे हा है त्यानल देखो एठे विचे साफ करन वाला दसो मिनू कौन है दसो शाबाश कोई नहीं कोई तो कोई हूँ मतल वे थे mention नहीं subject इसे sentence देविच है नहीं तो इठे आपा लिखले है no subject no subject दा मतलब इडे विचे subject mention नहीं किता गया कौन है तो ओ भी passive हुन दे passive आता है दे इंगलिश है दे ही बांजेगी the room the room फिर is फिर उपर वाले लिखना है the room is being cleaned camera साफ किता जा रहे है दा the room is being cleaned I hope तो अनू समझ आ गया है चाल देएं students अगले sentence दे उपर photo sentence ओहो चा नहीं बना रही है इस sentence दे विच बनाना की है verb है तब बनान इंगलिश आगी साड़िक ले अच्छा एह है negative नहीं simple है बना दा गया आपा इदे विच सब्जेक्ट की है तो अनू नजर आ रहे है ओहो सब्जेक्ट की है इदे विच ओहो she रही है तो पता लगया एह है she subject है it means एक्टिव है ता active दे ले ज़िए जदो English बनावांगे असी subject है starting दे वांगे एह बांजेगा she उस तो बाद helping verb is इस तो बाद negative है ता पान not लगा के लिख दे वांगे she is not making जदो making this spanning लिखने ने ता last दे उपर जो ए है इनू कट के असी की लिख दे वांगे I and G she is not making अगे असी object लिख दे वांगे की चीज टी simple जब बन गया she is not making टी ओ चा नहीं बना रही है हो ने दर आओ चा उस तवारा नहीं बनाई जा रही है रही है present cognizance बनाना वर्ब है पर इदे विच जो subject है ओ द्वारा लाके जित्ता होया है clear है जो दो subject द्वारा लगा के जित्ता होया तक की होंदा हो passive टी passive दा फार्मूला अलग है English बनाऊंदा passive दे लिए सी सब तो पहला लिख दे हुनिया object वे किरिया किती किते जा रही है सब तो पहला सी लिखांगे T फेर दस्टो जी helping आप लिख दांगे T is इस तो बाद सी लिख दे हुनिया being continuous tense पर ये negative है तो एथे being दी बजाए लिख दांगे not being बस T is not being उस तो बाद वर्ब दी third form तपकी है T is not being made केस तवारा by her ये बन गया दी साथा sentence हुन तो सी बोलो T is not being made by her आज sentence परो चा नहीं बनाई जारी है ये विच बनावना वर्ब है साथे कोले make पर जो दो सी गौर्णल देखांगे ये विच सानू subject नजर नहीं आवेगा ये भी passive है passive दी शुरुवात असी इत्वी करांगे ये बन गया T is फिर ओही चीज टी इस not being made टी इस not being तो बात थर्ड फर्म टी इस not being made ए एक्टिव टे आहा passive next एको students ओ बच्चिया नो चिड्क रेहा है present continuous tense इड विच जो सी वर्ब यूज करांगे ओ है रभ्यूक या स्कोल्ड जिस्ता मतलब हुन्दा है चिड्क न मैं पहला है दे स्पैलिंग लिख दा हां देखो students चिड्क न इंग्लिश लिखलो R-E-B-U-K-E काफी उन्दियाने में दो लिख दने थे रभ्यूक ते दूसरा वर्ड है स्कोल्ड S-C-O-L-D चिड्कना है साड़े कोले वर्ब आ है साड़े कोले वर्ब चिड्कना साड़े कोले वर्ब है कौन चिड्क रहे है चिड्कना काम कौन कर रहे है ए जो सब्जेक्ट है ओ केना है रहे विच बड़ी क्लीरली नजर आ रहे है ओ हो पंजाबीच पढ़ांगी तो पता लागे जाना ओ हो बच्चियानों चिड्करे है तो चिड्कन दी करेया ओ कर रहे है तो ओ हो सब्जेक्ट जो के है ही जो के है प्र कितो स्टार्ड करना सी subject До तो इदे शुरुआत असी करना गे ही तो ही औस तो बाद helping verb is उस तो बाद direct verb ते continuous tense ते विच असी verb धी first forminal ing लिख दे है he is rebuking r e b u k ing आज जो last वाली e है एनू काट की असी ing पादने है जासी लिख दांगे he is scolding s c o l d ing अच्छा एक किरिया कर कीते रहे है कीनू चिड़ करे है ओ अब्जेक्ट है बच्च्या नू तो एथे लिख दो children जे खास बच्चे ने दर children नहीं तांसी children लिख दांगे तो आज साथे को ले हो गया जी sentence ready ते तुसी बोलो he is rebuking children जा he is rebuking ती बजाए he is scolding children होने दर आओ बच्च्या नू उस द्वारा चिड़किया जा रहे है tense भी हो ही है present continuous tense इजे मर लगे गए दे विच सब कुछ है दे विच चिड़कना भी है object भी है पर जिना subject है उनना द्वारा शर्द लगा के दिता हो जा थी ए पैसिव हो गया हुन की हो गया है passive पैसिव दे शुरुआत होन किठो कर दे होने असी subject तो नहीं कर दे object तो कर दे ए जो किरिया है चिड़कन दी ए कीटे कर दे है ओ है सड़ा object मतलब बच्चे तब इजे शुरुआत असी करांगे children शबतो children बच्चे clear है एदे नीचे लिख लेने असी ए एथे object तो कम कर रहे है children फिर helping up are बच्चे ज़्यादा हन तसी एदे ना लिखांगे are फिर क्योंके passive है continuous दे passive दे विच असी being लगा के third form लिख दे children are being rebuked R-E-B-U-K-E-D जा children are being scolded S-C-O-L-D-E-D कीदे दुबारा वो बादे विच आज़न दे by him यह बन गे लिए children are being scolded यह children are being rebuked by him अगला sentence पड़ो बच्चियानू चिडकिया जा रहे है हुन एदे विच तुसी गौर करोंगे चिडकना है साड़ी कुले किरिया है पर इस किरियानू अंजाम देन वाला चिडकन वाला subject नहीं है कीनू चिडकरे है ओ हुन दी object यह passive है यह दे विच लिख लेने no subject यह थे वर्ब नू करन वाला जो subject है ओ है नहींगा यह दे English वी passive form ची बनूगी एद नहीं बनूगी लिखो children are being फिर third form rebuked या scolded ते जहां की आगया जी scolded so I hope ता उनू समझ आगया चांदेन students अगे साड़ा sentence है की ओ हो घीत गा रहा है present continuous tense but प्रशन वाचक है interrogative नहीं कहना प्रशन वाचक दी English हुन दी है interrogative जद मैं chances दे उपर course बनाया सी ओस वक्त भी मैं हुना वीडियो से विच क्या सी के इनू आपाने interrogative नहीं कहना interrogative कहना है आओ बनाये की ओ गीत गा रहा है एदे विच दसो मैनू ए दसो के दे विच वर्ब केड़ी है जी एदे विच वर्ब है गौना ता सानु ए ता पता लागिया गौन्द इंग्लिष पड़ी सौखी जी है सिंग सिंग एदे विच है वर्ब केरे है कौन गारे है जी ओह गारे है ता ए है साड़े को ले subject ही है साड़े को ले students subject जोदो subject है ता इट मीन्स ए अच्टिव है आओ जी इंग्लिश पनाये एक्टिव सेंचेंस ती शुरुवात हों दी है subject तो बट क्योंके प्रशन हुआ चक है क्योंके interrogative है interrogative दे विच असी चीड़ी helping verb है न ओनो subject तो पहला लिख देने है ता आओ आप अपा लिखिए एथे he is नहीं कमांगे एथे आपा कमांगे is he मतले लगेगा subjective शुरुवात दे विच बट प्रशन वाचिक हों करके असी इजनों अगे करता ए रूल है इज ही तो बाद ing जे मैं आप रूटींच लिख दे होने है is he singing is he singing the song जे कोई खास गाना है ता असी दर लिखने मांगे नहीं अ लिखने मांगे मैं इथे चलो दर लिख देता हुन बोलो sentence की बनेगे is he singing the song हुन आजो एदर की उस त्वारा गीत गाया जा रहा है की उस त्वारा गाना जा गीत गाया जा रहा है tense भी हो ही है present continuous tense पर एदे विच सब्जेक्ट दुवारा लगा के दिता हुए ए है passive passive दी शुरुवात असी कर दे object तो हुन तुसी मेनों दसो एदे विच object की है की गाया जा रहा है मतलब गीत असी यथे लिख दांगे the song ए है साड़ा object एदे विच वर्ब केड़ी है वर्ब है sing गाउन वाला उस दुवारा लिख्या हुए ए है passive clear है passive दी शुरुवात असी कर दे है कितो कर दे है object तो पट क्योंके प्रशन वाच चके है ता असी the song तो शुरु करन दी बजाए एक एंदी बजाए the song is being एथो शुरुवात करन दी बजाए क्योंके प्रशन वाच चके असी दी शुरुवात करन गे एथो इस तो बस आगे लिखतांगे is the song लिख लो students is the song बाक्यो ही फार्मूला being लगांके third form passive दे विच continuous दे sing दी जो third form होंदी है ओ है sung is the song being sung किरदवार बाय हिम उस दवार sing दीजे second form दी लोड पाए जावे इथे नी लोड पाएगी ओ है sang third song अगले sentence दी आजो की गीत गाया जा रहा है की गीत गाया जा रहा है इदे विच subject नहीं है गौन अला नहीं है दे विच ता इस करके अवी की है passive एथे लोड़ा जावेगी is the song लिखो students is the song being sung is the song being sung पिचे a sign of interrogation so I hope ता अनौ चलीर हो गया है next sentence is O television तेलिविजन देख रहे हैं, बनाओ हों तो सी एनू, एने वेच वब केड़ी है देखना, टेलिविजन वगएरा देखना होवे तो सी देखन इंग्रिश लेख देखने हैं, students watch, की लिखने हैं, watch, watch means देखना, सानू वब पता लगे देखने वेच है watch, वब है, कौन देख रह रहे हैं, रहे हैं means जादा ने दे, ए साथे कोल है subject, एक कोई negative नी, कोई interrogative नी, simple है, ओ टेलिविजन देखरे हैं, तो हुन एक ही हो गया, active के passive, जी ए है active, एदे वेच सब्जेक्ट है, एदे इंग्लिश के में बनावांगे आपा, एदे इंग्लिश बनावंदेली, असी active वाला फार्मुला यूज करांगे, active दे वेच असी श्रुवात किस चीज तो कर दे, subject तो हैं, जी में आपन नॉर्मली लिख दे हैं, दे, उस तो बाद, subject तो बाद, असी लिख दे हैं, helping verb, आर, आर तो बाद, असी, सिद्धी असी, वर्ब्दी, फर्स्ट फर्मुनल आई एंजी लगा मांगे, ये बन गया, they are watching, they are watching, की देख रहे नियो, television, they are watching, television, television की एथे, object, की देख रहे नियो, television, object, एदर आजो हुन, television, ओना द्वारा देख्या जा रहे है, हुन तक सानू पता लागया वी, जो दो असी द्वारा एथे लिख्या हुए, subject नाल, तो ओ हुन देख पैसिव, देखना वर्ब है, ओना द्वारा देख्या जा रहे है, तो की आए गया थे, एपैसिव है, अच्छा पैसिव देख शुरुवाद कितो करांगे असी, object, object की है, television, तो असी एथे लिख देवांगे, television, television, फिर, is, television आज हुन आरता नहीं है, singular है, क्योंके continuous tense ता पैसिव है ता being लगा कि third form, television is being watched, watch थी third form है, watched, television is being watched, की देख दवारा, ओना दवारा, ओ बाच आज़ेगा, by them, एठेख चीज़, students में clear करदा, English ते विच असी object पहला लिखांगे, ए है Punjabi, Punjabi की इसी television ओना दवारा देख्या जा रहा है, ठीक है, अच्छा, Punjabi ते विच जरूरी नहीं television अगे ही आवे, television एदुबाद भी आसा था, जी आए होंदा, ओना दवारा television देख्या जा रहा है, ता फिर भी ओ पैसिव है, जे sentence ते विच टेलिविजन एदर आजन्दा, ओधिनल कोई फर्क नी पहना से English ते उपर, English एदर ही बननी सी, जे आजन्दा ओनना दवारा television देख्या जा रहा है, बस दवारा लगया है, पैसिव, टेलिविजन एथे लिखो जब पंजाबीच एथे लिखो, ओधिनल कोई फर्क एद दसना बहुत जरूरी है, television is being watched by them, अगयाओ, television देख्या जा रहा है, कौन देख रहा है television, देखन वाला एथे कौन है, subject कौन है, कोई नी है, एथे लिखलेने आपा नो subject, subject ही नी हैगा सादे को लेथे, तो ए है, passive, तो एदे English की बनगी, television, बस उपर वाली English बनजेगी, television पहला object, फिर is, फिर continuous tense टे विचे सी बिंग लगा की third form, television is being watched, being watched means, आख कम किता जा रहा है, television देख्या जा रहा है, television is being watched, being watched means, एक किरया एदे उपर किती जा रहा है, television is being watched, so students, active के रहा sentence है, जीशिच सब्जेक्ट होवे, और बनों दा फार्मुला ही है, पहला subject, helping verb, ते फिर वर्ब ना लाई हैं जी continuous tense टे विच, passive किनूं के नहीं है, जीशिच सब्जेक्ट द्वारा लाके जित्ता होवे, जा subject होवे न, passive दा फार्मुला ही हम दे, पहला object, helping verb, ते continuous tense टे विच असी बिंग लगा के third form दस्तमाल क I hope students अनू present continuous tense टे active, passive बिल्कुल चंगी देरा समझ आगे हैं, होन तोडी practice ली ताँनू screen दे उपर नजर आओनगे कोच sentences, तुसी ओना दी करो translation टे देखो किने sentences तोडे सही हन, thank you very much आगे और आगे समयá ओना आगे हैं, होना है मैं, होना इपार्म के act जा झाल जाओता हुआ Candू मैं Tea मैं दुसी मम् भापे जाउन हम घसान है, खाहँ को civ imagem दो कि आया हैं